हालो दूस्तों मेरा नहां में बिन है और आप रोग देख रहो बिन है टेक तो मैं आज आप रोग बताने जा रहा हूँ IRCTC का Q3 रेजल्ट के बारे में तो क्या रहा IRCTC का Q3 रेजल्ट मैं आप रोग फुल डिटेर नहीं बताने जा रहा हूँ देखने को मिल रहा हूँ तो quarter-on-quarter basis पे यहां पर improvement देखने को मिल रहा है in income और year-on-year basis पे भी improvement देखने को मिल रहा है in income, ठीक है? और expenses, total expenses company के नहीं खर्चा कर रहा है, current quarter में 74,298 और उससे पहले quarter में 64,717 और उससे पहले quarter में 60,752 quarter-on-quarter basis पे यहां पर expenses बढ़ रहा है company के तरब से और year-on-year basis भी अच्छा कासा जम देखने को मिल रहा है in expenses और profit or loss after tax from counting operation current quarter में 29,999 और उससे पहले quarter में 29,467 और उससे पहले quarter में 25,552 quarter-on-quarter basis पे यहां पे थोड़ा improvement देखने को मिल रहा है in profit और year-on-year basis पे यहां पे आपको अच्छा कासा जम देखने को मिल रहा है in profit तो अभी मैं बताने जा रहा हूँ equity per share EPS के बारे में 3.75 current quarter में पिछले quarter में 3.68 और उससे पहले quarter में 3.19 तो quarter-on-quarter basis पे यहां पे